प्यारे बच्चों गुडियूनिंग आदार क्लास से जुनजनों की यूटूब चैनल में आपका स्वागत है रीट वे पठवार के लिए एक मैतोमून टोफिक चक्रवर्दी ब्याज आज अपन डिश्कस कर रहे हैं चक्रवर्दी ब्याज यानि कंपाउंड इंट्रेस्ट ब्याज लगाना यानि परतेग वर्ष जो ब्याज आता है उस पर पुने अगली साल ब्याज लगाया जाता है तो वो कहलाता है चक्रवर्दी ब्याज इस टोफिक को पढ़ने के लिए वैसे अपने कोई सुत्र की जोड़त नहीं पढ़ेगी सारे की शिश्यों अपन सोट प्रेक्ष करेंगे लेगिन फिर भी अगर इसका सुत्र देखें तो सुत्र होता है चक्रवर्दी ब्याज बराबर होता है मूल्दन इन्टू वन प्लस दर बटे सो की पावर शमय माइनस मूल्दन मूल्दन का मतलब होता है जो रासिय पन उदार देते हैं वो मूल्दन कहलाता है दर का मतलब होता है बारा महिने का सो रुपे का ब्याज दर कहलाता है जैसे दर दस परतीशत है तो इसका मतलब क्या हुआ कि बारा महिने का सो रुपे का जो ब्याज होगा वो कितना होगा द तोटल रासी तब उसका फूर्मला हो जाएगा मूल्दन इंटू वन प्लस दर बट्टे सो की पावर समय कुछ कुछ क्यूशन अपन करके देखते हैं प्यारे बच्छो सो ट्रिक्स अपन कुछ क्यूशन कर रहे हैं जैसे माल लो एक्जांपल अपन देखें माल लो मूल्दन है एक अजार रूपे दर हैं दस परतिशत समय है माल लो दो वर्स तो एक तो तरीका है ये कुछन है अपने शुतर से कर सकते हैं दूसरा एक आसान तरीका है दर कितनी होगी दस परतिशत दस परतिशत का मतलब कितना हो गया एक बटा दस अब एक आसान तरीका होता है ट्री method, tree method से इस question को कैसे कर सकते हैं, प्यारे बचो मूलदन दे रिखा है अपने को 1000 रुपए तो जो साधान ब्याज का जो सुतर होता है, वो सुतर काम में लेकि इस question को किया जा सकता है दो वर्ष का अपने को ब्याज निकालना है ये पहला वर्ष हो जाएगा, ये दूसरा वर्ष हो जाएगा 1000 रुपए का 10% की दर से ब्याज कितना होगा साधान ब्याज कितना होगा तो फॉर्मला होता है मूलदन इंटू, समय इंटू, दर तो मूलदन ये हो गया, दर ये हो गयी समय एक वर्ष हो गया तो कितना हो जाएगा? सो रूफे फिर दूसरी साल का एक वटा दस की दर्स है अगर ब्याज निकालेंगे तो वो भी कितना हैगा पहरे बचो सो रूफे यानि एक हजार रूफे का दो साल का अगर साधान ब्याज बुच्छा जाए तो वो हो जाएगा दो सो रूफे अब अपने को निकालना है चक्रवर्दी ब्याज चक्रवर्दी ब्याज में क्या होता है? ब्याज पर ब्याज लगता है यानि पहली साल जो ब्याज आया है उस पे वापिस क्या लगेगा ब्याज लगेगा तो उसके लिए दर कितनी हो जाएगी एक बटा दस तो दूसरी साल का अगर ब्याज निकालेंगे सो रुपे का तो वो कितना हैगा प्यारे बचो दस रुपे तो यहाँ पे अगर अब चकरवर्दी ब्याज की व्याद करें तो चकरवर्दी ब्याज कितना हो जाएगा चकरवर्दी ब्याज हो जाएगा सो प्लेस सो प्लेस ये दस रुपे यानि कितना हो जाएगा प्यारे बचो दो सो दस रुपे अगर साधान ब्याज पुछा जाता तो साधान ब्याज कितना हो जाता सो प्लेस सो यानि कितना हो जाता है प्यारे बच्चों दो सो रुपे तो एक आसान सा मेथड है मूल दन कितना था एक जार रुपे दो साल का अपने वो ब्याज निकालना था तो पहली साल का अपने ब्याज निकाल लिया, दर कितनी थी, 10 परतिशत, तो एक बटा 10 से इसको गुणा कर लिया, दूसरी साल का ब्याज निकालेंगे, एक बटा 10 से 100 रुपे आएगा, फिर पहली साल जो ब्याज आया है, उसका दुबारा ब्याज निकालेंगे, दूसरी सा या दर कितनी है देखो 10 परतिशत, 10 परतिशत का मतलब कितना हो गया, दर है 10 परतिशत, 10 परतिशत को अपन लिख सकते हैं 10 बटा 100, तो इस बात का मतलब यह होता है कि 100 रूपे का एक साल का जो ब्याज हो कितना है 10 रूपे, या इस बात को अपन ऐसे भी कह सकते हैं, एक बट दूं तो कितना हो गया? 10 रूपे हो गया FS फिर 1 रूपे है तो yâni répondre कितना हो जाएगा 59 रूपे हो जाएगा 65 तो यहां मूलदन लिख रहा हुte यहां पर मिश्र न लिख रहा हु एकसे मेथोड होता है उस अपन इस question को कर सकते है मूल दन 10 रुपे है ब्याज 1 रुपे हो गया तो मिसर दन कितना हो जाएगा 11 रुपे दूसरी साल के लिए फिर अपन देख रहे हैं 10 रुपे से कितना बनना है 11 रुपे दोनों को multiply कर देगे इसको गुणा करेंगे इसको गुणा करेंगे कितना हैगा 121 रुपे यानि अगर मूल दन 100 रुपे होता तो दो साल में मिसर दन कितना हो जाता 121 रुपे यानि ब्याज कितना आ जाता है प्यारे बच्चो 21 रुपे 21 रुपे ब्याज आ जाता जबकि यहां पे अपने को मूल दन कितना दे रखा है एक अजार रुपे अगर सो रुपे होता तो उसका ब्याज आता है 21 रुपे अब यहां पे अपने को मूल दन दे रखा है एक अजार रुपे तो यानि 100 रूपे किसके बराबर होगए 1,000 के बराबर 1 बराबर कितना हो जाएगा 10 रूपे 21 बराबर कितना हो जाएगा 21-10 यानि कितना हो जाएगा 210 रूपे इस method से भी this question को आसानी से अपन कर सकते हैğ here question और देखते हैं प्यारे बच्छो Mouldan है बारा अजार आठ शो रुपे दर दे रखिये 25 परतिशत समय दे रखा है दो वर्ष चक्रवर्दी ब्याज अपने को पूछा गया है दर 25 परतिशत है 25 परतिशत का मतलब कितना हो जाएगा प्यारे बच्छो एक बटा चार ट्री मेथडस को करते हैं मूलदन कितना है 12,800 रुपे दो साल का ब्याज निकालना है ये पहला साल हो गया ये दूसरा साल हो गया पहली साल का ब्याज कितना हो जाएगा एक बटा चार से इसको गूणा करेंगे तो यह आएगा चारती, बारा, चारदूनी, आठ यानि 32 सो रूपे फिर दूसरी साल का ब्याज निकालेंगे, वो भी कितना हैगा? 32 सो रूपे अब पहली साल जो ब्याज आया है, उस फिर दुबारा ब्याज लगाएंगी तो पहली साल पे जो ब्याज आए उस पे दुबारा ब्याज लगाएंगे प्यारी बचो तो वो कितना हो जाएगा 800 रूफ है तो यहां से अगर हम देखें तो चकरवर्दी ब्याज कितना हो जाएगा चकरवर्दी ब्याज हो जाएगा 2200 प्लस 2200 प्लस 800 साधान ब्याज अगर पूछा जाता तो कितना हो जाता है प्यारे बच्छो 6400 रूफ है टोटल कितना हो गया ही 200 रूफ है दूसरा जो रेशियो मेथड है उससे अगर करें तो दर यहां पे कितनी है एक बटा चार यानि मूलदन मिशर्दन मूलदन अगर चार है तो ब्याज कितना आएगा एक रूपए आएगा उस पे तो मिशर्दन कितना हो जाएगा पांच दो साल है इसलिए फिर चार और फिर पांच लिख लेंगे दो साल के लिए दो बार गुणा कर देंगे, अगर तीन साल होता है, तो इसको तीन बार गुणा कर देते हैं तो यह हो गया 16 रूपे, ये कितना हो गया प्यारे बछ वचो 25 रूपे तो 16 रूपे का जो मूलदन हो कितना बन जÃएगा, 25 रूपे बन जाएगा यानि ब्याज कितना हो गए पहरे बच्छों 9 रूपे मूलदन अगर 16 रूपे है तो ब्याज कितना हैगा 9 रूपे जबकि अपने को यहां पर मूलदन दे रखा है कितना 12800 रूपे तो एक बराबर कितना हो जाएगा 900 रूपे ये 800 रुपे, 800 रुपे हो जाएगा तो 9 रुपे ब्याज कितना हो जाएगा यानि 16 यूनिट का मान कितना हो गया है 12,800 हो गया है तो एक यूनिट का मान हो जाएगा 800 जबकि ब्याज कितना है 9 यूनिट है तो 9 यूनिट का हो जाएगा 9 गूना 800 यानि कितना हो जएगा?, बैतर शोव रूपै, वैसे, ट्री मेटव्से, हासाने से, अपन, Squid contribution, कर सकते है, नेग्स्ट क्यूशन है, प्यारे बचोग, मूल्दन दे रखा है, बैतर 70 रूपै, मूल्दन दे रखा है, बैतर 100 रूपै, दर दे रखिये, सोडा सही 2 बटा 3 परतिशत समय दे रखा हैं 2 वर्ष चकरवर्दी ब्याज अपने को ग्यात करना है दर सोडा सही 2 बटा 3 परतिशत इसका मतलब कितना हो जाएगा एक बटा अच्छे प्यारे बच्चों 3 मेथड से इस क्विशन को करें तो बेतर सो रुपे दो साल का ब्याज अपने वो निकालना है फैस्ट ये रो जाएगा ये सेकंड ये रो जाएगा एक बटा च्छे की दरसने ये कितना हैगा बारा सो रुपे फिर एक बटा च्छे की दरसने ये कितना हैगा बारा सो रुपे अब जो पहली साल का ब्याज आए उस पर दूसरी साल फिर ब्याज निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा दो सो रूप है तो अगर अपने वो पूछा जाता साधार्ण ब्याज तो साधार्ण ब्याज कितना हो जाता है प्यारे बच्चों अगर अपने को यह पुछा जाता कि दूसरे वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज क्या होगा तो दूसरे वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज क्या हो जाता अगर इसी क्विशन में अगर अपने को यह पुछा जाता कि दूसरे वर्ष का चक्रवर्दी ब्याज क्या हैगा तो दूसरे वर्ष का चक्रवर्दी व्याज कितना हो जाएगा प्यारे बच्छों बाराशू प्लस दो सो यानि कितना हो जाएगा चोराशू अब यहाँ पे अपने को चक्रवर्दी व्याज पुछा गया था तो अपना जो इंस्वर हो जाएगा चक्रवर्दी ब्याज अगर अपने को तीन साल के लिए पुछा जाए एक क्विशन अबन करके देखते हैं प्यारे बच्छो मूल्दन है दस अजार रूपे दर है दस परतिशत समय दे रखा है अपने को तीन वर्ष चक्रवर्दी ब्याज अपने को पूछा गया है दर दस परतिशत का मतलब कितना हो जाएगा एक बटा दस अभी इस क्विशन को थोड़ा शमजना प्यारे बच्छो मूल्दन था दस हजार रूपे तीन साल का अपने को ब्याज निकालना है यह fast, second, third पहली साल का ब्याज कितना हो जाएगा एक बटा दस तो यह आएगा कितना एक हजार रूपे दूसरी साल का कितना हो जाएगा फिर एक हजार रूपे तीसरी साल का फिर कितना हो जाएगा एक हजार रूपे अब पहली साल जो ब्याज आया है उस फे दुबारा ब्याज लगेगा तो एक बटा दस की दर से इसका ब्याज कितना हो जाएगा पहरे बच्चों 100 रूपे अब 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 तीसरी साल का चकरवर्दी ब्याज निकालेंगे तो इससे पहले जो भी ब्याज है उन सब पर क्या लगेगा वापिस ब्याज लगेगा तो एक अजार रूपे का अगर ब्याज देखें तो ये कितना हो जाएगा एक बटा दस की दर से 100 रूपे फिर ये जो ब्याज है इस पे भी ब्याज लगेगा इस पे ब्याज लगेगा तो ये कितना मन जाएगा एक बटा दस की दर से कितना हो जाएगा पहरे बच्चो सो रूपे फिर दूसरे साल जो ब्याज है उस पे फिर ब्याज लगेगा तो उस पर ब्याज लगेगा तो ये भी कितना हो जाएगा पहरे बच्चो दस रुपे एक बार दुबारा इस बात को समझना एक दस जार रुपे मूलदन था पहली साल का ब्याज कितना हो गए एक जार रुपे दूसरी साल का ब्याज एक जार रुपे तीसरी साल का ब्याज एक जार रूपे पहली साल जो ब्याज आया है उस पर दूसरी साल का दुबारा ब्याज निकालेंगे तो उसका ब्याज हो जाएगा सो रूपे अब तीसरी साल का चक्रवर्दी ब्याज निकालने के लिए अपन पीछे जितने भी ब्याज है उन सब पर ब्याज लगेगा तो दस एक अजार रुपे का अपने ब्याज निकाला है इस एक अजार रुपे का ब्याज हो गया सो रुपे ये जो सो रुपे थे इसका ब्याज हो गया दस रुपे तो यहां से चक्रवर्दी व्याज कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों एक अजार प्लेस एक अजार प्लेस एक अजार प्लेस सो प्लेस सो और प्लेस दस यानि प्यारे बच्चों कितना हो जाएगा तीन अजार यानि तेती सो दस रूपे 310 रूपे चक्रवर्दी व्याज हो जाएगा एक विशन और समझते हैं पर एक विशन और समझते हैं जैसे मूलदन दे रखा है अपने को 1400 रूपे दर दे रखी है 331 बटा 3 परतिशत समय दे रखा है अपने को 3 वर्ष चक्रवर्दी व्याज अपने को पूछा गया इसी विशन को रेशियो मेथट से भी आप कर सकते हो किछे वाली विशन को यहां आपने उदे रखा है दर 33 सही 1 बटा 3 परतिशत यानि कितना हो जाएगा इसका मतलब 1 बटा 3 हो गया अब मूलदन कितना है 2400 रूपे एक बटा 3 है एक बटा 3 से इसको गुणा करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 18 शुरूपे फिर एक बटा 3 से इसको गुणा करेंगे यह 18 शुरूपे फिर एक बटा 3 से इसको गुणा करेंगे यह भी 18 शुरूपे अब इस ब्याज का अपन दूसरी साल के लिए ब्याज निकालेंगे तो दूसरी साल के लिए इसका ब्याज कितना हो जाएगा प्यारे बच्छो छे सो रुपे हो गया अब तीसरी साल का ब्याज निकालेंगे तो पिछे जितने भी ब्याज है पीछे जितने भी ब्याज है उन सब पे दुबारा ब्याज लगेगा तो अठाराशो रुपे का ब्याज अगर निकालेंगे एक बटा तीन की दर्स है तो आएगा छेसो रुपे ये जो ब्याज है इसका निकालेंगे एक बटा तीन की दर्स है तो ये भी आएगा प्यारे बच्छो 600 रूप है ये जो व्याज है इसका तीसरी साल का व्याज निकालेंगे तो ये आएगा कितना 200 रूप है तो टोटल चक्रवर्दी व्याज कितना हो जाएगा अगर अपने को साधान ब्याज पूछा जाता तो साधान ब्याज ही हो जाता चक्रवर्दी ब्याज पूछा गया है तो यह हो जाएगा अठारा सो छेती सो चोवन सो यानि टोटल अगर मैं देखूं तो अठारा सो प्लेस अठारा सो प्लेस अठारा सो प्लेस 600 प्लस 600 प्लस 600 प्लस 200 यानि पूरे को सोल करेंगे 500 यह हो जाएगा कितना 6,666 8,64 यह हो जाएगा प्यारे बच्छो प्यारे बच्छो एक किशन और करते हैं किशन यह दे रखा है मूल्दन है 8,000 रूपे दर दे रखिये 5 परतिशत समय यहां पर दे रखा है अपने को एक वर्ष तीन महीने दर पांच परतिशत है इसको अपन लिख सकते हैं एक बटा बीस ट्री मेथड से ही अपन क्यूशन कर रहे हैं मूलदन दे रखा है अपने को आठ अजार रुब एक वर्ष तीन महीने की बात कर रहा है तो फैस्ट येर सेकंड येर पहले अपन दूसरी साल की पूरी साल का ब्याज निकाल लेंगे फिर उसके तीन महीने का ब्याज निकाल लेंगे तो यहां पर दर हो गई एक बटा बीस तो यह कितना हो जाएगा फिर एक बटा बीस तो यह हो जाएगा फिर इसका दूसरी साल का ब्याज निकाल लेंगे तो यह कितना हैगा बीस रुपे बीस रुपे हैगा तो प्यारे बच्चों पर्थम वर्ष का तो पूरे का ब्याज कितना हो गया पर्थम वर्ष का ब्याज पर्थम वर्ष का ब्याज तो कितना हो गया पर्थम वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा 400 रूपे द्वीती वर्ष का अगर ब्याज देखें तो यह द्वीती वर्ष का ब्याज है दूसरे वर्ष का ब्याज दूसरे वर्ष का ब्याज हो जाएगा 420 रुपए यह दूसरे वर्ष का ब्याज है यानि 12 मेने का ब्याज कितना हो गया अथारत इस बात को अपने यह कह सकते हैं 12 माह का ब्याज हो गया 420 रुपए एक माह का ब्याज कितना हो जाएगा 420 बटे 12 अपने उची 3 माह का ब्याज तीन माय का ब्याज हो जाएगा चार सू बीस वट्टे बारा गुना तीन तीन चोग बारा यानि कितना हो जाएगा एक सो पांच रूपे तो टोटल कितना हो जाएगा ब्याज पर्थम वर्ष का ब्याज कितना हो गया प्यारे बच्छो चार सू रूपे प्लस तीन माय का ब्याज कितना हो जाएगा तीन माय का ब्याज कितना हो जाएगा एक सो पांच रुपे यानि कितना हो जाएगा प्यारे बच्छो पांच सो पांच रुपे तो यहां अपने बुचा गया था एक वर्ष तीन महीने का तो एक वर्ष का पूरे का ब्याज निकाल लिया फिर दूसरे वर्ष का ब्याज निकालने के बाद में उसमें तीन महीने का ब्याज निकाल लिया एक कुशन और करते हैं प्यारे बच्चों जैसे कुशन दे रखा है मूलदन दे रखा है अपने को सोड़ा जार रुपे दर दे रखी है अपने को पांच परतिशत समय दे रखा है एक वर्ष दो सु गुनिश दिन समय दे रखा है एक वर्ष दो सु गुनिश दिन दर पांच परतिशत का मतलब इतना हो जाएगा एक बटा बीश हो जाएगा तो मूल दन है सोडा जा रूपे दो साल का ब्याज अपन निकालेंगे फिर दो सुगनेश दिन का निकाल देंगे दर एक बटा बीश है ये भी एक बटा बीश है एक बटा बीश का मतलब भी हो जाएगा आठ सो रूपे ये भी हो जाएगा 800 रूपे पहली साल का जो ब्याज है उस पर दूबरा ब्याज लगेगा तो ये कितना हो जाएगा प्यारे बच्छो 40 रूपे 40 रूपे हो जाएगा तो पर्थम वर्ष का अगर ब्याज देखें तो पर्थम वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा पर्थम वर्ष का ब्याज हो जाएगा 800 रूपए दूसरे वर्ष का अगर ब्याज देखें तो दूसरे वर्ष का ब्याज कितना आ रहा है दूसरे वर्ष का ब्याज यानि कितना आ रहा है 844 रूपए अथार्थ अपने ये कह सकते हैं 365 दिन का ब्याज हो आ रहा है कितना 840 रुपे एक दिन का कितना हो जाएगा 840 बटे 365 अपने को निकालना है कितने का दिन का 215 दिन का 215 दिन का हो जाएगा 840 बटे 365 इंटू 200 गुनिस यानि 13 से इसको cancel करेंगे ये 3 बार ये 5 बार पुरी को 6 करेंगे इसको तो ये बनेगा 504 रुपे तो ब्याज कितना आ जाएगा चकरवर्दी ब्याज कितना हो जाएगा पर्थव वर्ष का ब्याज कितना हो गया थै प्यारे बच्छो आटशो रुपे प्लस पान सू चार रूपे हो गया 211 दिन का ब्याज यानि कितना हो जाएगा तेरा सू चार रूपे तेरा सू चार रूपे ब्याज हो गया एक लास्ट क्रिशन इसी तरीके का अपन कर रहा है प्यारे बच्चो मूलदन है 10,240 दर दे रखिये साड़े बारा प्रतिशत समेद रखा है अपने को दो वर्ष तेतर दिन का चकरवर्दी ब्याज अपने को गयाद करना साड़े बारा प्रतिशत का मतलब हो जाएगा कितना प्यारे बच्चो एक बटा आप्ट मूलदन है कितना 10,240 रूपे फैस्ट इयर ये सेकिंड इयर है ये थर्ड इयर है पहली साल का अगर ब्याज देखेंगे एक बटा आठ प्रतिशत की दर है तो एक बटा आठ से कितना हो जाएगा आठ हेकम आठ याएगा फिर आठ दूनी शोला और बारा सुआसी रूपे दूसरे वर्ष का अगर ब्याज निकालेंगे तो वो भी बारा सुआसी रूपे आएगा तीसरे साल का अगर ब्याज निकालेंगे तो भी आएगा बारा सुआसी रूपे पहली साल जो ब्याज आया इस पर दूबारा ब्याज लगेगा तो एक बटा आठ की दर से दुबारा ब्याज कितना हो जाएगा 160 रूफे अब तीसरी साल का चक्रवड़ी ब्याज निकालेंगे तो पीछे जितने भी ब्याज है उन पर ब्याज लगेगा तो एक बर्टा आठ की दर से इसका ब्याज निकालेंगे ये 160 रुपे आएगा इसका ब्याज निकालेंगे ये भी 160 रुपे आएगा फिर इसका ब्याज निकालेंगे तो ये आएगा कितना 20 रुपे 20 रुपे हो गया तो प्यारे बचों यहां अपने को दो वर्ष तेतर दिन का ब्याज भुच्छा है दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा दो वर्ष का ब्याज दो वर्ष का ब्याज कुन सा हो गया बारा सो असी प्लैस बारा सो असी प्लैस एक सो साट ये दो वर्ष का ब्याज हो जाएगा तीसरे वर्ष का अगर ब्याज देखें दो वर्ष का ब्याजी हो गए है 1280 plus 1280 plus 160 तीस्रे वर्ष का ब्याज अगर देखें तो आएगा 1280 plus 160 plus 160 plus 20 इस पूरे को जोड़ेंगे तो यह बनेंगा 0 8 14 22 2 आएगा 3 चार और तो च्छे यह हो जाएगा सोडा सुबीस रुपे सोडा सुबीस रुपे तीसरे वर्स का ब्याज कितना है सोडा सुबीस रुपे अपने को निकालना है तेतर दिन का यानि तीन सुबैसट दिन का जो ब्याज आया है वो कितना है सोडा सो Tuesday रूपे तो एक दिन का कितना आ जाएगा सोडा सोवीश वटटा 365 अपने को निकालना है तेतर दिन तो तेतर दिन के निकालने के लिए क्या करेंगे तेतर दिन से इसको गुणा कर दे सोडा सो बीश वटटा 365 गुना तेतर यानी कितना हो जाएगा पांच बार कैंसिल हो जाएगा पांच का इसमें बाग देंगे तो यह बनेगा पांस ठी, पन्दरा पांस दोनी, 10 पांच चुख, 20 तीन सु चोईस रुपी ही हो गए दो वर्स का यह जू ब्याज था उख जाएगा यह हो जाएगा 0, 22, 3, 2, 5, 2, 7 और यह हो जाएगा 4720 रुपे 4720 रुपे यह हो जाएगा प्लस यह इसमें जोड़ दें यह हो जाएगा कितना 24, 2560 रुपे होगा 2560 और यह हो जाएगा 2560 प्लस 60 हो जाएगा कितना 2620 2720 रुपे होगा यह 2720 हो जाएगा प्लस 324 रुपे इसमें यह जोड़ देंगा तो कुल ब्याज कितना हो जाएगा प्यारे बच्चो दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा 2720 रुपे प्लस 324 रुपे ही हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा प्यारे बच्छो तीन अजार चोब माले शुरूपे एक लास्ट कंसिप्ट अपन और समझ रहे हैं प्यारे बच्छो जब ब्याज की दर अर्दवार सिखो ब्याज की दर अर्दवार सिखो ब्याज की दर अगर अर्दवार्सिक हो तो इस बात का मतलब यह होता है कि हर छे महीने से ब्याज का इसाब होता है तो बारा महीने हैं हर छे महीने से इसाब होता है तो समय तो क्या हो जाएगा दुगुना समय तो हो गया दुगुना यानि छे-छे एक साल में अगर छे महीने अगर माने जाएं तो बारा महीने में कितनी साल हो जाएंगी दो साल हो जाएंगी तो समय दुगुना हो जाएगा जबकि दर क्या हो जाएगी प्यारे बच्छो आदी, दर आदी हो जाए दर का मतलब होता है बारा महीने का ब्याज अगर बारा महीने का ब्याज मालो दस परतिशत है तो एक महीने का ब्याज कितना हैगा दस बटे बारा अब छे महीने का ब्याज निकालेंगे तो कितना हैगा 10 बटे 12 गुना 6 यानि कितना हो गया 5 परतिशत तो जब भी अपन ब्याज की दर अर्दवार्सिक दी हुई हो तो समय को दुगुना करना है दर को आधी करना है जैसे एक एक्जामपल अपन देख रहे हैं किशन दे रहे हैं मूलदन दे रहे हैं अपने को 8000 रुपे दर दे रहे हैं अपने को 10 परतिशत समय दे रहे हैं अपने को 9 मा नो मा दे रहे हैं तो यहां बियाज की दर अर्दुवार सिक है,थ तो यहां पर दर्तु कितनए हो जाएगी? आद्धी हो जाएगी यानि य्ट्नी हो जाएगी? 5 परतिश्पत समय कितना हो जाएगा नो माय का दुगुना हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा फैरे पच्छो अठारा माय अठारा माय का मतलब हो जाएगा एक वर्स छै माय दर पांच परतिशत है तो मूल दन अपने को दे रखा हुए त्री मेथड अपन काम में ले रहे हैं मूल्दन दे रखा अपने को कितना 8000 रुपे दर 5% है इसका उन्हें एक बटा 20 एक बटा 20 से इसका अगर आपन ब्याज निकालेंगे तो कितना हैगा प्यारे बच्छो चार सो रुपए फिर इसका ब्याज निकालेंगे चार सो रुपए आएगा अब ये जो ब्याज है इसका दूसरी साल का ब्याज निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा प्यारे बच्छ का ब्याज दूसरी वर्ष का अगर ब्याज देखा जाए तो वो हो जाएगा चार सुबीस रुपे अथार्थ बारा माह का ब्याज अथार्थ बारा माह का ब्याज वो कितना हो गया है चार सुबीस रुपे एक माह का कितना हो जाएगा 420 बटे 12 अपने उची ये 6 मार का ब्याज तो 6 मार का ब्याज हो जाएगा 420 बटे 12 इंटू 6 ये से कैंसिल हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा 210 रूफे तो टोटल ब्याज कितना हो जाएगा प्यारे बचो पर्थम वर्षका हो गया चार सूप छे मागा हो जाएगा 210 रूपे यानि कितना जाएगा 610 रूपे इसी परकार जब ब्याज की दर त्रे माशी को तब क्या होगा समय हो जाएगा चार गुना यानि हर तीन मेने से इसाब होगा तो एक साल में चार क्वाटर हो जाएगे तो समय हो जाएगा चार गुना समय हो जाएगा चार गुना जबकि दर क्या हो जाएगी एक चोट है दर हो जाएगी एक चोट है वोई तरीका बारा महीने की जो दर दे रखी है तो उसमें चार में, तीन महीने के अगर दर निकालेंगे तो चार का भाग लग जाएगा उसके इंदर जैसे एक एकजम्पल है किशन है मूलदन दे रखा है जैसे अपने को बाराजार रूपे दर दे रखी है अपने को चाड़ेस परतिशत समें दे रखा है अपने को चै मा दे रखा है किशन में दे रखा है ब्याज की जो दर है वो त्रे मासिक है ब्याज की दर त्रे मासिक है ब्याज की दर ब्याज की दर त्रे मासिक है तो दर क्या हो जाएगी एक चोथा ही हो जाएगी यानि कितनी हो जाएगी दस परतिशत समय कितना हो जाएगा चार गुना हो जाएगा यानि कितना हो जाएगा चोईस माय चोईस माय का मतलब कितना हो जाएगा दू अब इसका ब्याज़ा पर निकाल सकते हैं मूल दन कितना हो गया बारा अजार रुपे पहले साल का ब्याज निकालेंगे दूसरी साल का ब्याज निकालेंगे दर दस परतीसेत हैं दस परतीसेत का मतलब हो जाएगा एक बटा दस तो एक बटा दस की हिसाब से ये कितना हैगा बारा सुरू है दूसरी साल का ब्याज निकालेंगे वो भी कितना आएगा बारा सू रूपे अब पहली साल जो ब्याज आया है उस वे वापी से अपन क्या करेंगे ब्याज निकालेंगे तो ये कितना आएगा 1200 का एक बटादस की दर से ब्याज हो जाएगा, 120 रूप है तो यहाँ पे अगर आपन चक्रवर्धी ब्याज देखें तो कितना हो जाएगा प्यारे पच्छो 1200 प्लस 1200 प्लस 120 यानि कितना हो जाएगा 25200 रूप है जब ब्याज की तर्चे मासिक होगी तो समय चार गुणा हो जाएगा दर एक चोथा हो जाएगी दर एक चोथा इसलिए हो जाएगी यह जो 40 परतिशत दर दे रखिए वो 12 महीनी की दर दे रखिए अपने को 12 माहे की दर दे रखिए अपने को कितनी 40 परतिशत तो एक माहे की दर कितनी आएगी 40 बटे 12, 3 माय की दर पुछी गई है, 3 माय की दर हो जाएगी 40 बटे 12 गुणा 3 यानि कितना आजाएगा, यह से कैंसिल हो जाएगा, तो यह कितना आएगा, 10 परतिशत नेक्स्ट की जो क्लास होगी उसमें अपन इसके आगे का पार्ट पढ़ेंगे तेंक यू